हेलो गाइस, वेलकम बैक. और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं BSc second sem computer science major जो सब्जेक्ट है programming methodologies and data structure का, इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है एंड आई होप कि अभी तक इसमें जो प्लेलिस्ट है वो भी आपने देखी होगी। इस प्रोग्रामिंग मेथडोलॉजी पे पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है जो टफ टॉपिक्स हैं उन पर स्पेशली, तो आप उसको ज़रूर देखें। आपको ईजीएस्ट वे में हमने समझाया है वहाँ पर, और यदि आप वो अच्छे से कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको एक अच्छा स्कोर जो है वो आपने स्कोर कार्ड में देखने को ज़रूर मिलेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। और एक बार ज़रूर से चेक कर लो कि सब्सक्राइब का जो बटन है वो आपने प्रेस कर रखा है या नहीं, उसे ज़रूर एक बार प्रेस कर दें। और अब यदि हम अपनी फर्स्ट यूनिट की बात करें इसमें, तो जो आपकी पहली यूनिट है इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं वो पहला है टाइप्स ऑफ प्रोग्रामिंग मेथडोलॉजीज। ठीक है, तो कई बार थ्योरी भी पूछी जाती है तो उसमें ये चीज़ आती है। उसके बाद में है इसमें आपके पास फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट के जो भी सिंबल्स हैं आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और यदि हम इसी यूनिट में आगे चलें तो यहाँ है आपके पास में ऑपरेटर्स। सी प्लस प्लस में जो ऑपरेटर्स अवेलेबल हैं वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अरिथमेटिक, लॉजिकल सारे। उसके बाद में है स्कोप ऑफ वेरिएबल्स। ठीक है, इसी में यदि हम और आगे चलें तो यहाँ पर आपको ये जो बेसिक आपकी हेडर फाइल्स हैं ये क्यों लिखते हैं एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए। कौन सी, आईओ स्ट्रीम और कोनियो डॉट एच, एटलीस्ट ये दो क्यों लिख रहे हैं ये इनकी डेफिनेशंस दो दो लाइन की पता होनी चाहिए, कभी ऑब्जेक्टिव में आ सकती है। ठीक है, और इसी यूनिट में जो है लास्ट यदि मैं कहूँ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है तो वो है आपके लूप्स, जो है आपका वाइल लूप, फॉर लूप और do while loop, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और एक है ये आपका if else और स्विच, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी लैंग्वेज के लिए, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और यदि हम आ जाएं इसमें आपको सिंटेक्स भी पता करना है। जब भी आप किसी Computer Science के पेपर में आंसर लिखते हो तो आप भले ही थ्योरी कम लिखो, लेकिन सिंटेक्स और प्रोग्राम यदि आप लिख देते हो तो आपका मैथ्स जैसा हो जाता है। मतलब जितना सही होता है मैथ्स में उतने नंबर मिलते हैं, वैसा ही सीएस में भी होता है कि जहां तक प्रोग्राम आपने सही लिखा है आपको डेफिनेटली वहां पर मार्क्स उतने मिलते हैं। ठीक है, तो थ्योरी लिखो लेकिन सिंटेक्स जरूर लिखो। ठीक है, और अगर प्रोग्राम भी याद करके लिख सको तो उससे बेहतर कुछ नहीं। चलिए अब हम आ जाते हैं अपने सेकेंड यूनिट पर। तो सेकेंड यूनिट में अगेन आपको फिर से यहाँ पर जो है लोकल वेरिएबल, ग्लोबल वेरिएबल का ये दिया हुआ है, जो आपने ऊपर स्कोप में भी पढ़ा होगा। ठीक है, फंक्शन क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और यदि इसी में मैं बात करूं तो आपके पास में कॉल बाय रेफरेंस।
और कॉल बाय वैल्यू, इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये पता हो। देखो बेसिक फ़ंक्शन तो पता होना ही चाहिए, तो आपको ये पढ़ना है। फ़ंक्शन चार तरीके से बनते हैं, आई होप हमारी प्लेलिस्ट में भी हमने बताया। अगर आपको एग्ज़ाम टाइम अगर बहुत ही पास में हो तो आप एक तरीके का भी अगर समझ गए फ़ंक्शन तो बाकी के तीन काफ़ी ईजी लगेंगे आपको, ठीक है। उसके बाद में अरे की जो डेफिनेशन होती है वो पता होना चाहिए, उसके टाइप्स पता होना चाहिए। इसी यूनिट में आ जाऊँ यदि मैं, तो यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक सिंपल सा स्ट्रक्चर बनाने को बोल दें तो अगेन सिंटेक्स आपको पता होना चाहिए, क्यों बना रहे हैं स्ट्रक्चर ये। और यदि हम आ जाएँ तो आपके पास में ये जो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग क्या होती है, इसके कम से कम आपको पाँच लाइब्रेरी फ़ंक्शन जो स्ट्रिंग कॉपी कॉन्कैटिनेट वाले रहते हैं वो पाँच फ़ंक्शन अगर कर लिए तो, और ये फ़ाइल हैंडलिंग की थ्योरी, ठीक है, कि फ़ाइल आपके कितने मोड में होती है, फ़ाइल हैंडलिंग होता क्या है, थोड़ी सी थ्योरी पढ़ लो। और अगर ये छोड़ रहे हो फ़ाइल हैंडलिंग तो ये जो स्ट्रिंग और स्ट्रक्चर बोला ये बहुत अच्छे से पक्का पढ़ के जाओ, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी थर्ड यूनिट पर। ये मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आपको सिलेबस कवर नहीं करना है, आपको पूरा सिलेबस पढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसी फ़ील्ड में आगे जाने वाले हो तो आपको पूरी लैंग्वेज अच्छे से आनी चाहिए। बट इन केस यदि किसी रीजन से आप सिलेक्टेड स्टडीज कर रहे हैं तो आपको ये वाले टॉपिक्स स्किप नहीं करना। बट हमारा चैनल इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करता है कि आप आधा ही पढ़ो, हम कहेंगे कि आप पूरा सिलेबस पढ़ो। अब हम आ जाते हैं थर्ड यूनिट पे। इस यूनिट में है आपके पास में डेटा स्ट्रक्चर। तो आपके टीचर ने आपको क्लासिफिकेशन जो है वो बताया होगा कि लीनियर नॉन लीनियर, तो ये आपको पता होना चाहिए, लीनियर के एग्जाम्पल मालूम हो, ठीक है। उसके बाद रिकर्शन क्या है, इसकी डेफिनेशन, लिंक लिस्ट, इसमें जनरली प्रोग्राम्स रेयरली ही पूछे जाते हैं, थ्योरी ज़्यादा आती है थ्योरी परीक्षा में, क्योंकि प्रैक्टिकल में आ जाएँगे जो भी होंगे प्रोग्राम्स। तो थ्योरी में यदि बात करूँ तो यहाँ पर है आपके पास लिंक लिस्ट, इसके आपको टाइप्स आना चाहिए, ठीक है। एक लिंक लिस्ट अगर सिंगली है तो एक नोड के कितने पार्ट, डबली है तो एक नोड के कितने पार्ट, ठीक है। सर्कुलर सिंगली, सर्कुलर डबली, तो ये आपको डायग्राम बना के समझाते आना चाहिए। थ्योरी अच्छे से पढ़ लेना इसकी। उसके बाद में है स्टेक। स्टेक के कई बार फ़ंक्शंस मतलब प्रोग्राम भी पूछ लिया जाता है, तो स्टेक के भी उस पर कौन कौन से ऑपरेशन होते हैं, स्टेक क्या होता है और उसका एक फ़ंक्शन, ये हमने बहुत अच्छे से समझाया है, इसको भी आप देख लेना एक बार, ठीक है। उसके बाद में क्यू, क्यू उसके जितने भी टाइप्स हैं वो, ठीक है, ये आपको आना चाहिए। सब थ्योरी बोल रही हूँ मैं अभी, जिसमें मैंने प्रोग्राम कहा है सिर्फ उसमें प्रोग्राम, जैसे स्टेक में और सिंपल क्यू का प्रोग्राम, लेकिन जो आपकी बाद वाली सर्कुलर क्यू और ये सब है उसमें आपको थ्योरी पता होनी चाहिए। हो सकता है एग्जामिनर ये पूछ ले कि टाइप्स ऑफ क्यूज बताइए, तो आपको टाइप्स अच्छे से बताना आना चाहिए, भले ही प्रोग्राम नहीं आता हो, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी फोर्थ यूनिट पर, ट्री।
ये जो था मेरे बचपन में मतलब जब मैं स्टूडेंट थी तो ये मेरे फेवरेट यूनिट हुआ करती थी जिसमें ट्री वाला टॉपिक होता था। क्योंकि ट्री जो है ये एकदम लड्डू क्वेश्चन जो हम बोलते हैं ना, जो बहुत ईजीएस्ट रहता है, अच्छे मार्क्स में आता है, वो वाला क्वेश्चन बनता है ट्री से। तो ट्री, इसके टाइप्स, ठीक है, इसको ट्रेवर्स कैसे करना है, इन ऑर्डर, प्री ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर, ये तीनों बहुत ईजी हैं। एक बार सिर्फ इसकी वीडियो देखने की देर है आपको, यदि वो प्लेलिस्ट में है तो देख लीजिए, अगर नहीं है तो आप कमेंट करेंगे तो बहुत ही ईजीएस्ट है ये। उसके नंबर पूरे मिलते हैं क्योंकि वो इतना ईजी है कि आप अच्छे से कर लेंगे, ठीक है, तो आपके नंबर कटेंगे ही नहीं। तो एक आपका बाइनरी ट्री जो है इसको ट्रेवर्स करना, दूसरा है बाइनरी सर्च ट्री और एवीएल ट्री, ठीक है, ये तीन चीजें। बाइनरी ट्री के टाइप्स चौथा हो गया आपका टॉपिक, और एक लास्ट टॉपिक इसी यूनिट का है ग्राफ। तो ग्राफ में जो ये ट्रेवर्सल आता है ये बस, ठीक है, ये अगर आपने कर लिया तो ये आपकी यूनिट बहुत अच्छी और वेटेज उसका भी टेन क्रेडिट्स का है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी पांचवी यूनिट पे। पांचवी में जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो है एक तो हैशिंग का, हैश फंक्शन क्या होता है, दूसरा सर्चिंग एल्गोरिदम, दोनों बहुत अच्छी हैं, लीनियर और बाइनरी। सॉर्टिंग की आपको थ्योरी पता होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो टेक्निकली पढ़ाई नहीं करते हैं उनको सॉर्टिंग में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो आपको सिर्फ सॉर्टिंग में कितने टाइप्स हैं उनके नाम पता करना है, ताकि अगर कभी कोई ऑब्जेक्टिव में पूछ ले कि दिए गए में से कौन सा सॉर्टिंग एल्गोरिदम नहीं है तो आप पहचान पाओ उसको कि भैया हाँ ये तो नाम होते हैं बट ये नहीं है। और यदि हम इसी यूनिट में लास्ट में बात कर लें तो आपके पास ये जूलिया प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, एक कुछ इंडियन साइंटिस्ट हैं इनके बारे में, ओपन सोर्स लैंग्वेज क्या होती है, सिर्फ इनके बारे में शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये थे हमारे important topics from exams point of view, और ये जो थी ये हमारी एक रिक्वेस्टेड वीडियो थी। आई होप कि आपको हमारा चैनल और इसके कंटेंट बहुत पसंद आ रहे हैं, तो आप ज़रूर उसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो यार। इतना तो बनता है, जब आपकी रिक्वेस्ट पे हम वीडियो बना रहे हैं तो हमारे रिक्वेस्ट पे आप इसको शेयर तो करो, ग्रो करवाइए इसको। So thank you so much for watching, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।